हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सबका Finance Learning के जय में। आज चार जून था और आज इलेक्शन का रिजल्ट आ गया। इलेक्शन का रिजल्ट बाजार के अनुकूल नहीं था, जिसकी वजह से बाजार ने एक नीजर्क रिएक्शन दिखाया और तकरीबन इंट्राडे के बेसिस पे 1800 पॉइंट का डीप कट आया था। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे कि अगर ऐसे किसी भी इवेंट जो कि बिल्कुल अननोन होता है तो उस टाइम पे हम अपने पोर्टफोलियो को कैसे सेफ गार्ड करें। तो इसके लिए हेजिंग बहुत ही जरूरी है। हमें ये नहीं पता होता कि जब फाइनल किसी चीज़ का रिजल्ट आया, आएगा तो वो निगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा। जैसे कि अगर आपने देखा कि जो भी एग्जिट पोल आप देखेंगे सब में बीजेपी का पूर्ण बहुमत दिखा रहा था। कुछ कुछ तो एग्जिट पोल में 400 प्लस का भी नंबर आ रहा था कि 400 प्लस बीजेपी क्रॉस कर जाएगी, और इन्होंने काम किया भी था ऐसा जिससे कि ऐसा लग नहीं रहा था कि बीजेपी जीतेगी। ये सेम उसी तरीके से रिपीट हुआ है जैसे वाजपेयी जी के टाइम पर रिपीट हुआ था कि लग रहा था कि सरकार बनेगी, लेकिन उनका सीट कम आया और जो ऑपोजिशन की पार्टी थी बाकी दूसरे पार्टियों के साथ मिलकर सरकार बनाई थी। लेकिन इस बार दूसरी पार्टी सरकार तो नहीं बना पाएगी क्योंकि अभी भी जो मेजोरिटी है वो एनडीए अलायंस के साथ है। लेकिन अब एनडीए अलायंस में जो भी लोग होंगे वो, चूंकि बीजेपी के पास 272 का मार्क्स अभी नहीं है और टू टू सेवेंटी टू चाहिए होता, अगर 272 आ जाता तो बीजेपी पूर्ण बहुमत से सरकार बना लेती, लेकिन 272 नहीं है, जिसके वजह से क्या होगा कि जो दूसरी पार्टी है जो सरकार में इनके साथ पार्टिसिपेट करेंगी वो इनके ऊपर किसी तरीके का प्रेशर डाल सकती है कि मतलब पॉलिसी मेकिंग के ऊपर, तो वहां पे थोड़ा बहुत चेंजेस दिख सकता है और वो चेंज आएगा। इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट डेवलपमेंट के लिए तो काम करेगी, वो तो कोई भी सरकार करती है, और ये सरकार का बीजेपी गवर्नमेंट का इंटेंट काफी क्लियर था, वो डेवलपमेंट के ऊपर काफी खर्चा कर रही थी और इनका इंटेंट बिल्कुल क्लियर था कि हमें किसी तरीके से हर तरीके से हमें अपने कंट्री को कैसे डेवलप करना है और कैसे हमारे जीडीपी का ग्रोथ बढ़े, कैसे हमारे कॉर्पोरेट्स का अर्निंग बढ़े और कैसे मिडिल क्लास तक वो इनकम पास हो, तो ये काम कर रही थी। अब हो सकता है कि इसके अंदर थोड़ा गवर्नमेंट का जो तरीका होगा वो थोड़ा पॉपुलिस्ट भी बन जाए, मतलब कि अब थोड़ा बैलेंस बनाना पड़ेगा, थोड़ा ज्यादा बैलेंस बनाना पड़ेगा इवेंट की। तो आइए हम लोग मेन टॉपिक के ऊपर फोकस करते हैं कि पोर्टफोलियो ऐसे टाइम पे अगर आप देखेंगे तो मार्केट में तकरीबन सात परसेंट का करेक्शन आया, आपका पोर्टफोलियो भी काफी हद तक करेक्ट हो गया होगा। अगर सपोज करेंगे, अगर हम लोग एग्जाम्पल के बेसिस पे लेके चले कि अगर साढ़े तीन चार लाख अगर पोर्टफोलियो है तो उसमें तकरीबन आपका पच्चीस से तीस हजार रुपए का आज शार्प करेक्शन दिखा होगा। तो ऐसे टाइम के अंदर हम अपने पोर्टफोलियो को कैसे प्रोटेक्ट करें, आइए देखते हैं। पोर्टफोलियो प्रोटेक्शन बहुत ही जरूरी पार्ट होता है। बेशक कैसे आप अपने लाइफ के लिए आप लाइफ इंश्योरेंस लेते हैं, हेल्थ के लिए हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं, तो तो हमेशा तो आपका वो जो हेल्थ इंश्योरेंस वो काम नहीं आता। हेल्थ इंश्योरेंस कब काम आता है? जब आप बीमार पड़ते हो, जब हम बीमार पड़ते हैं। लाइफ इंश्योरेंस भी एक मतलब अनसर्टेन सिचुएशन में ही किसी दूस-, फैमिली के दूसरे मेंबर के काम आता है। तो उसी तरीके से जो आपका पोर्टफोलियो है उसका भी एक हेजिंग होता है, जिसको मतलब टेक्निकली जो प्रोटेक्शन है उसको हेजिंग बोलते हैं। तो हेजिंग होता है वो हम, हमें hedge करके चलना चाहिए। और हेजिंग एक तरीके से कॉस्ट ही है, वो हमें ये मान के चलना होता है कि ये हमारा पैसा तकरीबन थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट ही हमारा लॉस हो सकता है। लेकिन hedge करने से क्या होगा कि अगर सिचुएशन आपके अगेंस्ट में जाए, एडवर्स गई, तो फिर आपको प्रॉफिट हो सकता है। आइए इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि आ, किस सिनेरियो में हमारा जो पोर्टफोलियो है वो प्रोटेक्टेड होता है और कैसे। तो देखिए, अगर हम देखेंगे कि जो आपका, जो आपका पोर्टफोलियो है, सपोज कीजिए कि आपके पोर्टफोलियो का टोटल वैल्यू अगर साढ़े तीन लाख के आसपास का है, जो कि तीन जून को था, तो अगर आज के डेट में बात करें तो उसके अंदर तकरीबन सात परसेंट का करेक्शन आया ही होगा और वो तकरीबन पच्चीस हजार के आसपास होगा। तो ये जो पच्चीस हजार का लॉस हुआ उसको हम कैसे रोक सकते थे, आइए देख, उसी को हम अभी यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, एक ना, एक डेरिवेटिव के अंदर दो चीजें होती है, कॉल और पुट। तो आपके पास दो इंस्ट्रूमेंट हो गया, पुट हो गया, कॉल हो गया, और ये दोनों ही hedge करने के लिए यूज, यूज किया जाता है। तो जब भी आपको hedge, अगर आपका पोजीशन ऑलरेडी मार्केट के अंदर बना हुआ है, मतलब आप Mutual Fund के अंदर इन्वेस्टेड हैं या फिर Equity मार्केट के अंदर इन्वेस्टेड हैं, तो आप क्या करेंगे? आपको बाजार बढ़ने से तो कोई समस्या है नहीं, आपको प्रॉब्लम कब होगी? जब मार्केट में एक शार्प डीप करेक्शन आएगा, और ऐसे इवेंट डे में आता ही है, जैसे बजट हो गया या फिर इलेक्शन रिजल्ट हो गया या फिर कुछ ऐसे अनसर्टन सिचुएशंस है, उसमें इस तरीके का नीजर करेक्शन आता है। तो आपको बाजार बढ़ने से प्रॉब्लम नहीं है, आपको बाजार के घटने से प्रॉब्लम है। तो जब बाजार के घटने से प्रॉब्लम है तो आपको पुट ऑप्शन बाई करना होता है, और पुट ऑप्शन या फिर कॉल ऑप्शन जो आप बाई करते हैं, ये ऑप्शन एक तरीके से आपके पोर्टफोलियो के लिए इंश्योरेंस कॉस्ट की तरह होता है। तो आपके पास पोर्टफोलियो समझ, आप एग्जांपल लेके हम लोग चलते हैं कि साढ़े तीन लाख का पोर्टफोलियो है, तो बढ़ने से तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, बढ़ेगा तो मतलब अच्छी बात है, लेकिन घटने से प्रॉब्लम है। तो घटने से अगर प्रॉब्लम है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि टोटल पोर्टफोलियो वैल्यू के पाँच परसेंट के बराबर का हमें पुट बाई करना होता है। तो अब इसको हम एग्जाम्पल के साथ समझते हैं कि जब हमारा तीन लाख पचास हजार का पोर्टफोलियो वैल्यू था थर्ड जून को, जब निफ्टी हमारा क्लोज हुआ, और निफ्टी जब क्लोज हुआ वो था बाईस तेईस हजार दो सौ तिरसठ के पास, और मार्केट उस समय अपने अपर और लोअर बैंड एक रेंज बना के चल रहा था जिसके अपर बैंड पे था। ये हमारे पिछले कई वीडियो में हमने डिस्कस किया हुआ है, हम पुराने वीडियो को भी डाल देंगे, आप देख सकते हैं उसको। तो मार्केट अपने अपर बैंड पे था, तो मार्केट में एक अननोन सिचुएशंस का Risk था। वो क्या था, वो चार जून को था। चार जून को इलेक्शन का रिजल्ट आना था। अब चार जून को क्या हुआ कि निफ्टी ओपन हुआ तेईस हजार एक सौ अस्सी, मतलब अस्सी पॉइंट नीचे ओपन तो हुआ, और चार जून को जो उसने लो बनाया इक्कीस हजार दो सौ इक्यासी के पास लो बनाया, जो कि तकरीबन एक हजार नौ सौ पॉइंट के आसपास का उसने डीप करेक्शन दिया। और ये करेक्शन इसलिए था क्योंकि एक अनसर्टेनिटी थी कि प्रेजेंट गवर्नमेंट पता नहीं आएगी कि नहीं आएगी और किस तरीके से आएगी, और आएगी तो उनका पॉलिसी का कंटिन्यूएशन किस तरीके से होगा। तो, तो, तो बाजार अब इन चीजों को एक बार देखेगा, वॉच करेगा कि मार्केट, कि गवर्नमेंट किस तरीके से अब अपने एग्जिस्टिंग स्कीम को या फिर नए स्कीम को लेके आ रही है, फिर उस हिसाब से मार्केट बिहेव करेगा। तो आज इसी अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन की वजह से मार्केट ने एक शार्प करेक्शन दिया। और मिनिमम अगर आप देखेंगे तो अगर किसी का साढ़े तीन चार लाख का पोर्टफोलियो का वैल्यू है और वो एक अच्छे मिड कैप पे और निफ्टी फिफ्टी के कंपनी में लगा हुआ है, तो तकरीबन छः सात परसेंट का करेक्शन आया होगा उसको। तो जब उसको छः सात परसेंट का करेक्शन आ गया, जब उसको छः सात परसेंट का करेक्शन आ गया तो इसको हम बचा सकते थे। कैसे बचा सकते थे? तो अगर आपने एबव पोर्टफोलियो का जो वैल्यू है वो तकरीबन तीन लाख पचास हजार के बराबर है, जिस, जिसके अंदर सात परसेंट का करेक्शन आया तो पच्चीस हजार वो पोर्टफोलियो से माइनस हो गया, वाइप आउट हो गया। तो हमें क्या करना था कि तेईस हजार का पुट अगर हम तीन जून को लेके जाते, जो कि तेईस हजार के पुट का वैल्यू दो सौ चालीस रुपए का था, अगर आप एक लॉट लेके जाते डिलीवरी में तो आपका छह हजार Risk पे होता, छह हजार Risk पे होता। अगर मार्केट बढ़ता तो ठीक है, आपके पोर्टफोलियो की वैल्यू भी बढ़ती। तो ये जो कॉस्ट है वो तकरीबन मान के चलिए जैसे तीन हजार या चार हजार होता तो आप इसको लॉस पे बुक कर देते। लेकिन जैसे मार्केट कमा घटा तो यहाँ क्या हुआ कि आज इसने हाई बनाया अट्ठारह सौ का और ये क्लोज हुआ है ग्यारह सौ नब्बे के ऊपर, रिजल्ट डे के ऊपर, रिजल्ट डे के दिन। तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे, आप इसके अंदर देखेंगे तो टोटल जो गेन हुआ, अगर आप क्लोजिंग के भाव पे भी अगर आप देखेंगे कि आपको क्या गेन हुआ, तो क्लोजिंग हुआ है तकरीबन ग्यारह सौ नब्बे के आसपास। तो ग्यारह सौ नब्बे के आसपास में आपको इसके अंदर तेईस हजार आठ सौ पचास रुपए आपका बन गया होता। मतलब कि आपका छह हजार का Investment और छह हजार का Investment आपका फोर टाइम्स हो गया। और आपको ये जो पच्चीस जो आपका पोर्टफोलियो है तीन लाख पचास हजार, इसके ऊपर कितने का hedge लेना था? पांच परसेंट का hedge लेना था। और जब आप पांच परसेंट का hedge लेके जाएंगे तो ये आपका कितना पड़ेगा, ये सत्रह हजार पांच सौ के आसपास इसकी वैल्यू बनेगी।
तो सत्रह हजार पाँच सौ का, का hedge आपको लेके जाना था। तो आप इसी हिसाब से देख लीजिए, मतलब दो, दो लॉट पे काम करते और ये आपका तकरीबन जो तेईस हजार आठ सौ पचास आ रहा है ये आता आपका आ, तकरीबन मैंने फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास। तो इस तरीके से आप अपने पोर्टफोलियो को hedge कर सकते हैं। अब हेजिंग रिक्वायर्ड क्यों है? ये ऐसे ऐसे डेज से बचने के लिए हेजिंग रिक्वायर्ड है। ये वाला डेज हमें बिल्कुल पता नहीं होता। अब आप यहाँ देखिए कि इकतीस मई को जो मार्केट मार्केट इकतीस मई को देखेंगे तो तकरीबन ये अपने लोअर बैंड पे था। फिर जैसे ही एग्जिट पोल एक जून को आना था, मार्केट जब तीन, तीन जून को ओपन हुआ तो तेईस हजार तीन सौ के आसपास ओपन हुआ। ये इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे मार्केट ओपन हुआ तेईस जून को, और ये जो गैप अप था वो तकरीबन आठ सौ पॉइंट का था। लेकिन जैसे ही ये काउंटिंग का डेज आया और काउंटिंग के अंदर जो रिजल्ट था वो एज पर द एक्सपेक्टेशन नहीं रहा, तो मार्केट एक शार्प बिग कैंडल बनाया और वो अपने अभी हालांकि एक बहुत अच्छा लेवल था इक्कीस हजार सात सौ बीस, जो कि ब्रेक तो किया लेकिन अभी भी इसके ऊपर क्लोजिंग दिया है। लेकिन इतना बड़ा कैंडल है कि हो सकता है कि आने वाले टाइम में मार्केट फिर से बीस हजार के आसपास धीरे धीरे करके पहुंचे। तो, तो ये जो आज का दिन मार्केट ने तकरीबन खुला तेईस एक सौ अस्सी पे, जो कि तकरीबन अस्सी पॉइंट नीचे था, और ड्यूरिंग द डे ये इक्कीस हजार दो सौ अस्सी तक चला गया था, जो कि तकरीबन अठारह सौ निन्यानवे पॉइंट के आसपास का है। तो ऐसे डेट से बचने के लिए हमें अपने पोर्टफोलियो को प्रोटेक्ट करना होता है पुट बाइंग करके। और पुट कितने का बाइंग करना है, वो बाई करना है टोटल पोर्टफोलियो के पांच परसेंट के बराबर, जैसा कि हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा है। अब आइए देखते हैं इसके प्राइस पैटर्न को, पुट के अंदर प्राइस पैटर्न किस तरीके से काम करती है। तो ये कुछ नहीं है, जस्ट हमने एक चार्ट लगा रखा है कि छह जून का जो पुट था, अगर ये देखिए ये डेट आ रहा है तीन जून, अगर तीन जून को अगर हम हमने इसको अगर दो सौ छत्तीस पे इसको डिलीवरी में अपने पोर्टफोलियो को hedge करते हुए अगर लेके आप गए होते तो आपका तकरीबन छह हजार का कॉस्ट आता और आपका जो टोटल आज गेन होता वो तकरीबन एक लॉट के ऊपर बीस से चौबीस हजार का हो सकता था। अब सपोज करिए कि कोई अपने पोर्टफोलियो को कल hedge करके नहीं उन्होंने रखा हुआ होगा, तो आज भी वो कर सकते थे। सुबह में जिस तरीके से मार्केट ओपन हुआ है और मार्केट ने जिस तरीके से बिहेवियर दिखाया है अपना, तो अब देखिए अगर नौ बज के पच्चीस मिनट पे भी अगर इसकी जो वैल्यू थी वो चार सौ इकतालीस रुपए की थी, ये किसी का लगा हुआ है, उसने तकरीबन छह सौ पैंसठ पे इस इसके पुट को बेचा है, नौ पंद्रह पे खरीद के नौ चौंतीस, मतलब तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के अंदर उसने तकरीबन ढाई सौ पॉइंट का प्रॉफिट लिया है इस पुट के अंदर। तो खैर ये प्रॉफिट लेने वाला चीज नहीं होता है, ये तकरीब ये जो आपका पुट जो ऑप्शन है, ऑप्शन ऑप्शन है, ये एक डेरिवेटिव है। डेरिवेटिव का यूज पोर्टफोलियो को hedge करने के लिए किया जाता है।
कि आपका पोर्टफोलियो प्रोटेक्टेड रहे। तो अब सपोज कीजिए कि आज भी अगर कोई सुबह में अपने पोर्टफोलियो को hedge किया होगा चार सौ चालीस रुपए पे भी बाइंग करके और चुपचाप से वो शाम तक बैठा होगा, तो उसको इसके अंदर ये ये जो प्रीमियम है तकरीबन ये सत्रह अठारह सौ का हाई बनाया था, अठारह सौ का हाई बनाया था, तो फोर टाइम्स उसके टोटल बाइंग का यहाँ पे मिल जाता। तो तो जो ये आपका ऑप्शन है, ऑप्शन में जो पुट है वो आपके लॉन्ग पोजीशन को hedge करता है। और शायद मुझे ऐसा लगता है कि जरूर से ही आ, हर किसी को अपने पोर्टफोलियो को ऐसे डेज में जरूर hedge करके चलना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और ये चीज़ें भी समझ में आई होंगी। अगर समझ में नहीं आए तो जरूर मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आगे इसको और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। अब आइए चलते हैं इसके इसके दूसरे स्लाइड पे, जो जहाँ पे हमने ये दिखाया हुआ है कि एक लॉन्ग टर्म का चार्ट है, कैसे निफ्टी के अंदर एक नी जर्क रिएक्शन आता है। तकरीबन यहाँ पे छत्तीस सौ पॉइंट का कोलैप्स है, यहाँ आठ हजार पॉइंट का कोलैप्स है, यहाँ तीन हजार पॉइंट का कोलैप्स है। तो ऐसे कोलैप्स से बचने के लिए हमें आ, अपने पोर्टफोलियो को hedge करना पड़ता है और पोर्टफोलियो को जरूर से ही hedge करना चाहिए। अगर आपने ये नहीं देखा तो आप इस इस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, या फिर इस वीडियो को थोड़ा स्लो देखेंगे तो आपको चीज़ें थोड़ी क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा और पसंद आए तो जरूर लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए और अपने पोर्टफोलियो को कभी भी अनहेज मत छोड़िए, जरूर से पोर्टफोलियो को hedge कीजिए। और आगे हम लोग और भी ऑप्शंस स्ट्रेटजी के ऊपर वीडियो बनाएंगे, देखेंगे कि ऑप्शन सेल करके हम कैसे एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं और वो कितना हमारे लिए बेनिफिशियल होता है। चलिए, thank you so much for watching this video and अगर वीडियो आपको पसंद है जरूर लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। Thank you so much.